अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. हमने स्टार्ट की हुई है एक्सरसाइज 2.6 उसका हमारे पास जो टॉपिक है वो है कंपोसाइट फंक्शंस। क्वेश्चन नंबर 29 से 34 तक आज हम कवर करेंगे। सबसे पहले जो है वो इन क्वेश्चन में यही कहा है कि आपको जो हमने पॉइंट दे दिया है, यानी आपको लिमिट हमने दे दिया है, उस लिमिट को पुट करने से आपने बताना है कि क्या कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी। अच्छा, कॉन्टीन्यूटी जो है वो एग्जिस्ट कब करती है और कब एग्जिस्ट नहीं करती है। अगर आपके पास वन ओवर ज़ीरो की फॉर्म में कोई चीज़ आंसर आ जाए, यानी आई इन्फिनिटी की फॉर्म में आपके पास आंसर आ जाए या अंडर रूट में माइनस आ जाए, यानी आयोटा की फॉर्म में आ जाए, तो कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। इसके अलावा बाकी जितने भी आपके पास आंसर्स आएंगे वो सारे कॉन्टीन्यूटी शो करेंगे। अब जैसा कि यहाँ पर देखें, अब लिमिट की वैल्यू उन्होंने दे दिया है कि एक्स की वैल्यू आपने पाई डालनी है, तो आपने साइन एक्स की जगह क्या लगा दिया, पाई, माइनस साइन एक्स की जगह भी आपने क्या लगा दिया, पाई। अब आपको पता है कि जो पाई होता है वो किसके इक्वल होता है, 180 के, ठीक है। तो जो साइन 180 होता है वो ज़ीरो के इक्वल होता है और उसके साथ पाई एज इट इज़ उतर गया। तो अब देखें पाई माइनस ज़ीरो क्या हो जाएगा, पाई, तो साइन पाई फिर से क्या हो जाएगा, ज़ीरो, और ज़ीरो भी आपके पास कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट करती है, यानी ज़ीरो पॉइंट पे भी आपके पास कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट करेगी। तो आपने ये बोला है कि जो पॉइंट आपने दिया था, अगर आपने एक्स की वैल्यू पाई दी थी, हमें लिमिट दी थी, तो उस लिमिट को पुट करने से हमारे पास कॉन्टीन्यूटी आ रही है। फिर उसके बाद हमारे पास थर्टी क्वेश्चन है, इसमें लिखा हुआ है कि लिमिट टी की वैल्यू आपने ज़ीरो पुट करनी है और बाकी आपके पास ये क्वेश्चन गिवन है। सबसे पहले देखें साइन आपके पास एज इट इज़ आ गया, पाई बाई टू भी आ गया, कॉस भी आ गया, टेन भी आ गया, और टी की जगह हमने क्या पुट कर दिया, ज़ीरो। जो टेन ज़ीरो होता है वो ज़ीरो के इक्वल होता है। अब कॉस भी एज इट इज़ उतर गया, अब जो कॉस ज़ीरो होता है वो वन के इक्वल होता है, बाकी सारी चीज़ें एज इट इज़ उतरती जा रही हैं। जो कॉस ज़ीरो होता है वो वन के इक्वल होता है, वन को आप मल्टीप्लाई करोगे तो पाई बाई टू ही आएगा, और जो साइन पाई बाई टू होता है वो वन के इक्वल होता है, यानी जो आपने हमें लिमिट दी थी उस पॉइंट पे कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट कर रही है। फिर उसके बाद है थर्टी वन क्वेश्चन, जिसमें लिखा हुआ है कि लिमिट वाई की वैल्यू आपने वन पुट करनी है। उसके बाद है आपके पास सेक वाई सेक का square y minus tan square y minus one. अब लिमिट यहाँ पर आपने वाई की वैल्यू वन पुट करनी है। सबसे पहले आपने क्या लिखा है, सेक आपके पास यहाँ पर आ जाएगा y sec square y minus tan square y plus one. यहाँ पर देखिए माइनस आपके पास आ गया ना, यहाँ पर प्लस वन कैसे आया, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस वन। अब आपको पता है कि जो आपके पास one plus tan square theta है वो किसके इक्वल होता है, सेक स्क्वायर थीटा के, ठीक है। अब आपने ये जो आपके पास one plus tan square y है, ये वाई यहाँ पर इन यहाँ पर इस थीटा को यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। तो आपने क्या लिख दिया कि one plus tan square theta किसके इक्वल है, सेक स्क्वायर थीटा के। बस थीटा की जगह आपने वाई पुट करना है, जो कि क्वेश्चन में वाई था इस वजह से वाई ही पुट करेंगे। तो ये हो जाएगा sec y square sec square y minus, इसकी जगह अब आपने वैल्यू पुट कर दी जो कि आपके पास था सेक स्क्वायर वाई, ठीक है। अब देखें यहाँ पर आपके पास क्या आ जाएगा, ये वाला सेक तो एज इट इज़ उतर गया, इन दोनों में आपके पास क्या चीज़ कॉमन आ रही है, सेक स्क्वायर वाई, पीछे क्या रह गया वाई माइनस वन।
अब यहाँ पर लिमिट आपने y की वैल्यू वन पुट करनी थी तो यहाँ पर आपने y की जगह वन पुट कर दिया, वन माइनस वन ज़ीरो होता है, ठीक है। तो आपके पास क्या चीज़ आ गई है, इस पूरी की वैल्यू आपके पास ज़ीरो आ गई है, ठीक है। इसको जब ज़ीरो को इससे मल्टीप्लाई किया तो ज़ीरो आ गया, मतलब अब आपके पास ये वाली चीज़ एज इट इज़ उतर गई, इस पूरे को सॉल्व करने से ज़ीरो आ गया। जब इसको इसका सॉल्व किया तो आपके पास क्या आ गया वन, क्योंकि सेक ज़ीरो अगर आप कैलकुलेटर पे देखते हो तो वन के इक्वल है, यानी जो लिमिट हमें क्वेश्चन में गिवन थी हमने जब वो पुट किया तो हमारे पास कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट कर रही है। अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है जिसमें उन्होंने कहा है कि लिमिट एक्स की वैल्यू आपने ज़ीरो पुट करनी है, सही है। तो हमने क्वेश्चन हमारे पास गिवन है ये, सही है। अब हमने क्या करना है, टेन एज इट इज़ उतर गया, पाई बाई फोर भी उतर गया, कॉस भी उतर गया, साइन भी उतर गया, एक्स की वैल्यू हमने ज़ीरो पुट कर दी। जब एक्स की वैल्यू ज़ीरो पुट कर दी तो आपके पास क्या आ गया, साइन ज़ीरो, और साइन ज़ीरो आपके पास ज़ीरो के इक्वल होता है, और जो कॉस ज़ीरो होता है वो वन के इक्वल होता है। जब वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास क्या आ गया, टेन पाई बाई फोर। जो टेन पाई बाई फोर होता है कैलकुलेटर पे सॉल्व करेंगे तो वो किसके इक्वल आ गया, वन के। तो हमने कहा है कि जो आपने हमें लिमिट दी थी उस पॉइंट पे हमारी कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट कर रही है। अब उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, जिसमें कहा है कि लिमिट कॉस टी की वैल्यू आपके पास ज़ीरो है, एक पाई और अंडर रूट में आपके पास है nineteen minus three sec two t. अब टी की जगह आपने ज़ीरो पुट कर दिया तो टू इंटू ज़ीरो क्या होता है, ज़ीरो, ठीक है। टू को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ज़ीरो आएगा, तो सेक ज़ीरो आपके पास जो है वो क्या आ गया, तो सेक जो ज़ीरो होगा वो आपके पास इक्वल टू हो गया वन, और थ्री वन ज़ार थ्री ही होता है, तो नाइनटीन माइनस थ्री किसके इक्वल हो गया, सिक्सटीन के, उसके ऊपर आपके पास अंडर रूट। अब आपको पता है कि जो अंडर रूट ऑफ सिक्सटीन है वो फोर के इक्वल होती है, तो कॉस पाई बाई फोर किसके इक्वल होता है, ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो सेवन। तो ये भी हमने कहा है कि जो आपने हमें लिमिट दी थी उस पर कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट कर रही है। अब इसका अब इसका हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty four. Question number thirty four में वो ये कह रहा है कि लिमिट की वैल्यू आपने एक्स की वैल्यू कितनी पुट करनी है, पाई बाई सिक्स, और क्वेश्चन में हमारे पास क्या गिवन है, अंडर रूट कोसाइन एक्स का square plus five under root of three plus ten x. अब यहाँ पर कोसाइन की वैल्यू आपको पता है क्या होती है, वन डिवाइडेड बाई साइन, आपके पास सात एक्स उतर गया जो इस क्वेश्चन में गिवन था और उसके ऊपर का होल स्क्वायर आ गया, plus five under root of three ten, और यहाँ पर एक्स की जगह आपने पुट कर दिया पाई बाई सिक्स। अब इस एक्स की जगह भी हमें पाई बाई सिक्स पुट करना पड़ेगा, तो हमने यहाँ पर पुट कर दिया पाई बाई सिक्स। जब आपने साइन पाई बाई सिक्स लिया तो आपके पास कैलकुलेटर में क्या आ जाएगा, वन डिवाइडेड बाई टू का होल स्क्वायर प्लस आपके पास आ गया five under root of three point, और जब आपने टेन पाई बाई सिक्स को सॉल्व किया तो one over under root of three आ गया। ये अंडर रूट ऑफ थ्री इसके अंडर रूट ऑफ थ्री से कैंसिल हो जाएगा, पीछे आपके पास क्या बच गया, फोर प्लस फाइव। देखिए ये आपके पास टू टू ज़ार फोर होगा, जब ये ऊपर जाएगा तो आपके पास ये वन नीचे ही रह जाएगा और फोर ऊपर चला जाएगा, तो वन नीचे अगर फोर के नीचे अगर वन होगा तो उसको आप काउंट नहीं करते हैं, तो आपके पास क्या आ जाएगा फोर प्लस फाइव, और ये इक्वल होता है अंडर रूट ऑफ नाइन के। तो आपने कहा है कि जो आपने हमें लिमिट दी थी उस पॉइंट पे हमारे पास कॉन्टीन्यूटी एग्जिस्ट कर रही है। आज की वीडियो यहीं तक थी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।